राधे राधे एवरीवन, मेरे चैनल NainsheShubhamOfficial में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको सुनाने जा रही हूँ चंद्र छठ की कथा। तो आइए ध्यान से सुनते हैं चंद्र छठ की कथा। प्राचीन समय की बात है, एक नगर में एक धनवान सेठ और उसकी पत्नी रहते थे। उनके एक पुत्र भी था। सेठ की पत्नी की धर्म कर्म में रुचि नहीं थी। वो पुरानी परंपराओं को भी नहीं मानती थी। हिंदू परंपरा के अनुसार मासिक धर्म के समय पर स्त्री को रसोई का कार्य नहीं करना चाहिए, परंतु सेठ की पत्नी इन सब बातों को नहीं मानती थी और बिना ऋतु स्नान किए ही रसोई के कार्य करना, बर्तन आदि चीजें छूना जैसा काम वो करती थी। उसके इस दुराचरण का उसके पति के धर्म कर्म पर भी बुरा प्रभाव पड़ा और मृत्यु के बाद उन दोनों को बुरी योनियों में जन्म लेना पड़ा। सेठ को मरने के बाद बैल की योनि मिली तो उधर सेठ की पत्नी को कुतिया की योनि में जन्म लेना पड़ा। इन योनियों में भी वो दोनों अपने बेटे के घर पर ही थे और उसके घर की रखवाली करते थे। एक दिन सेठ का श्राद्ध था। उसके बेटे ने अपनी स्त्री से कहा कि आज पिताजी का श्राद्ध है, घर पर मैंने पंडित जी को न्योता दिया है, वो भोजन के लिए आएंगे। यह कहकर वो काम पर चला गया। सेठ की बहू ने श्राद्ध के लिए तरह-तरह के पकवान और खीर बनाई। सेठ की बहू काम में व्यस्त थी और तभी एक सांप आया और खीर के बर्तन में खीर चाटने लगा। उस पर बहू का ध्यान नहीं गया, परंतु उस कुतिया ने सांप को खीर में मुंह लगाते देख लिया। उसने सोचा कि बहू ने इस सांप को नहीं देखा और यही खीर वो पंडित जी को खिलाएगी तो जहर से उनकी मृत्यु हो जाएगी। यही सोचकर उस कुतिया ने उस खीर के बर्तन को गिरा दिया। यह देखकर बहू को बहुत क्रोध आया और उसने उस कुतिया की लकड़ी फेंक कर मारी, जो उस कुतिया की पीठ पर जाकर लगी। कुतिया के बहुत तेज चोट आई। बहू ने फिर दूसरी खीर बनाई।
बहू और बेटे ने बड़े प्रेम से पंडित जी को भोजन करवाया और दक्षिणा देकर विदा किया। उस दिन उस बहू ने उस कुतिया को खाने के लिए कुछ भी नहीं दिया। रात्रि में कुतिया बैल के पास गई और उससे बोली, आज आपका श्राद्ध था, आपके नाम पर पंडित जी को खूब स्वादिष्ट भोजन कराया गया, आपको भी अच्छे से भोजन मिला होगा, किंतु मुझे तो आज भोजन के बदले मार खानी पड़ी। बैल ने उससे कारण पूछा तो कुतिया ने उसे सारी कहानी सुनाई। तब बैल बोला कि मेरा भी आज का दिन अच्छा नहीं रहा, आज और दिनों से काम ज़्यादा था, मुझे भी भरपेट भोजन नहीं मिला। जब कुतिया और बैल बातें कर रहे थे तो वो बेटा और बहू सुन रहे थे। उनको उनकी बातें सुनकर बहुत अचंभा हुआ और साथ ही दुख भी हुआ। फिर अपने मन की संतुष्टि के लिए उस बेटे ने एक पहुँचे हुए पंडित जी से जाकर पूछा कि मेरे माता-पिता मृत्यु के उपरांत अब किस योनि में हैं? तब उस पंडित ने बताया कि तुम्हारे पिता बैल और माता तुम्हारी कुतिया की योनि में दुख भोग रहे हैं, वो अभी तुम्हारे ही घर में हैं। उसको यह जानकर बहुत दुख हुआ। उसने उस पंडित से उसका कारण पूछा तो पंडित ने बताया कि तुम्हारी माता धर्म कर्म में विश्वास नहीं करती थीं, वो धार्मिक रीति रिवाजों का भी अनुसरण नहीं करती थीं, वो ऋतु काल में भी रसोई के काम करती थीं, जबकि मासिक धर्म के समय यह वर्जित होता है। उनको उसी पाप का दंड मिल रहा है। तब उस बेटे ने अपने माता-पिता की उस योनि से मुक्ति का उपाय पूछा। तब पंडित ने उसे भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की षष्ठी अर्थात चंद्र छठ के व्रत के विषय में बताया और कहा, जब पूजन के बाद कुंवारी कन्या चंद्रमा को अर्घ दे, तब वो दोनों अर्घ के जल के नीचे खड़े हो जाएं, जिससे वो जल उन पर पड़े। इससे उनको इस योनि से मुक्ति मिल जाएगी। घर पहुंचकर उस बेटे ने बैल और कुतिया को बहुत प्रेम किया और उनको प्रेम से भोजन कराया। फिर जब चंद्र छठ आई तब उसने कुंवारी कन्या से चंद्र षष्ठी का व्रत और पूजन करवाया। अर्घ के समय उस कुतिया और बैल को अर्घ के जल के नीचे खड़ा कर दिया। उन पर अर्घ का जल पड़ने से उनकी मुक्ति हो गई। दोस्तों, ये थी हमारी चंद्र छठ व्रत की कथा। अगर आपको मेरी यह कथा पसंद आई हो, आपके लिए थोड़ी सी भी यूज़फुल रही हो, तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा and also press the bell icon ताकि मेरी कोई भी वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। राधे राधे एवरीवन।